हेलो गाइज, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सब अच्छे हैं। और यहाँ पे हम डिस्कस कर रहे हैं अकाउंट्स के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि अलग-अलग एग्जाम्स के लिए आपके लिए इम्पोर्टेंट होने वाले हैं। इसका पार्ट वन मैं कल डिस्कस कर चुका हूँ, जिसमें लगभग हमने बीस क्वेश्चन यहाँ पे किए थे और उसका सेकंड पार्ट हम आज डिस्कस कर रहे हैं। और यहाँ पे भी कुछ एमसीक्यू हम देखेंगे जो एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इम्पोर्टेंट हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ट्वेंटी क्वेश्चंस हो गए थे, जिन्होंने वो वो वाली वीडियो नहीं देखी तो इसे जस्ट पहले वाली वीडियो आप देख सकते हो, और उसमें मैंने ब्रीफली सारे क्वेश्चंस को, सारे क्वेश्चंस के मल्टीपल जो आंसर्स हैं उनको डिस्कस किया हुआ है। और इसमें भी हम आ, कुछ क्वेश्चंस को, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस कर रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, the following is are the current liabilities. ये तो आप सबको पता है, ये बेसिक सा क्वेश्चन लग रहा है, लेकिन एग्जाम्स में इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं। बेसिकली जो असिस्टेंट अकाउंटेंट के या ऑडिटर के जो पोस्टें आती हैं उसमें इस तरह के क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, क्योंकि जो बेसिक से नॉलेज है उससे भी यहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इसमें कौन सी हमारी करंट लाइबिलिटीज़ हैं? तो बिल्स पेएबल हमारी करंट लाइबिलिटीज़ होती है, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस करंट लाइबिलिटीज़ होती है, बैंक ओवरड्राफ्ट भी हमारा करंट लाइबिलिटीज़ होती है, क्योंकि ये बेसिकली हमारे लेस देन वन ईयर के पीरियड टाइम के ऑब्लिगेशंस होती हैं, इसलिए इसका ऑप्शन हमारा होता है सही D, all of the above. Next question है, करंट रेशियो का फॉर्मूला यहाँ पे पूछा है। करंट रेशियो आप सभी को पता है, करंट रेशियो इक्वल टू होता है, कल भी बताया था मैंने, current assets divided by current liability. तो इसका ये फॉर्मूला होता है। तो कौन सा ऑप्शन हमारे पास सही है? हमारे पास ऑप्शन नंबर बी सही है, current assets upon current liability. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, a current ratio is of dash and above indicate that the available working capital and the ability of the firm to meet current liability. ये यहाँ पे बोला है। तो सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं, जो हमारा करंट रेशियो होता है उसका आइडियल रेशियो होता है टू इस टू वन, इसको आइडल माना जाता है, यानी कि इसके इतना रेशियो है तो हमारा सबसे आइडल रेशियो सबसे अच्छा माना जाता है। लेकिन यहाँ पे पूछ रहा है कि कहाँ से स्टार्ट होकर कहाँ तक, यानी कि जो मिनिमम लिमिट है जो माना जाता है अच्छा और जो मैक्सिमम लिमिट है उसके बीच में। तो यहाँ पे इसका आंसर होता है ऑप्शन नंबर ए, क्योंकि यहाँ पे माना जाता है कि अगर आपका one point three three to two तक है, ठीक है, वन पॉइंट थ्री थ्री से टू, यानी कि ये नीचे हमारी किसकी लिमिट हो गई, एसेट्स की, करंट एसेट्स की, और लाइबिलिटी की लिमिट होती है वन, ये हमारे करंट लाइबिलिटी की। तो हमारा पहला ऑप्शन सही होता है, क्योंकि वन पॉइंट थ्री थ्री से और वन पॉइंट थ्री थ्री से टू के बीच में अगर आपकी वैल्यू है किसकी, करंट एसेट्स की, तो वो उसको आइडल यानी कि अच्छा माना जा सकता है। और अगर यहाँ पे जो करंट लाइबिलिटी है उसका तो सभी वन वन दिया ही गया है यहाँ पे, है ना, तो ये तो ठीक है। और करंट एसेट्स का मैंने आपको बताया है आइडल होता है टू, लेकिन ये वन पॉइंट थ्री थ्री से टू के बीच में भी वेरी कर सकता है। तो इसका सही answer option number A. Liquid और क्विक क्विक एसेट कल भी हमने डिस्कस किया था। लिक्विड और क्विक एसेट उसको बोलते हैं जो वेरी शॉर्ट पीरियड टाइम के लिए होते हैं, यानी कि जो इक्विवेलेंट होते हैं किसके, इक्विवेलेंट टू कैश होते हैं, यानी कि कैश के बराबर के ही होते हैं, यानी कि जो हमें तुरंत अगर पैसे की ज़रूरत है तो हम उस चीज़ को कैश में कन्वर्ट कर लें, तो इसको इक्विवेलेंट टू कैश भी बोलते हैं। तो इसमें हम करंट एसेट्स में से कुछ चीज़ें माइनस करते हैं। तो क्या चीज़ें माइनस करते हैं हम, इसमें दो चीज़ें माइनस करते हैं, एक स्टॉक माइनस कर देते हैं और एक वर्क इन प्रोग्रेस कर देते हैं और एक प्रीपेड एक्सपेंसेस भी हम यहाँ पे माइनस कर देते हैं। तो तीन चीज़ें इसमें माइनस होती हैं, लेकिन according to this question right answer हमारा ए होता है, क्योंकि स्टॉक इसलिए माइनस होता है क्योंकि हमारे पास जो स्टॉक पड़ा है it doesn't mean कि ये हमारा तुरंत बिक ही जाएगा। स्टॉक रखा है तो वो अगले साल भी बिक सकता है, है कि नहीं, और कुछ टाइम पीरियड बाद भी बिक सकता है, एक साल के अंदर भी बिक सकता है, तो उसकी श्योरिटी नहीं है। तो एक साल के अंदर अंदर बिकता है, इसलिए स्टॉक को हम बेसिकली करंट लाइबिलिटी बोल देते हैं, लेकिन लिक्विड यानी कि क्विक रेशियो या लिक्विड रेशियो में इसको हम सम्मिलित नहीं करते हैं, क्योंकि एक साल के अंदर क्या चीज़ हम नहीं देखते लिक्विड में, हम वेरी शॉर्ट पीरियड टाइम का यहाँ पे देखते हैं जो कैश इक्विवेलेंट होता है, और स्टॉक का यहाँ पे कोई डेफिनेट इतनी जल्दी का पीरियड नहीं होता है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए हमारा सही होता है। करंट एसेट्स में से हम स्टॉक और वर्क इन प्रोग्रेस को माइनस करेंगे तो हमारे पास लिक्विड एसेट निकल कर आता है। The following is also known as external internal equity ratio. देखिए यहाँ पे, यहाँ पे क्या क्या बोला है, एक्सटर्नल इंटरनल इक्विटी रेशियो। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी। क्यों? इसका रीजन है, इन्होंने बोला है, पहला शब्द बोला है एक्सटर्नल। एक्सटर्नल हमारा किसमें होता है, डेट को हम एक्सटर्नल बोलते हैं, क्योंकि ये हमने बाहर से लिया गया हमारा पैसा होता है, इसलिए इस डेट को हम एक्सटर्नल फंड बोलते हैं। और दूसरा बोला है इसने इंटरनल इक्विटी। इंटरनल इक्विटी से इसका मतलब है हमारे पास जो इक्विटी है, इक्विटी फंड हमारे पास है। तो इसमें दो शब्द यहाँ पे हैं, दो वर्ड यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे, डेट इक्विटी। और डेट, डेट इक्विटी रेशियो का फॉर्मूला हमारे पास क्या होता है, इसका फॉर्मूला होता है debt divided by equity into hundred, debt to equity, ठीक है। ऊपर हमारे पास डेट आता है, नीचे हमारे पास इक्विटी आता है। तो यहाँ पे एक्सटर्नल और internal equity, external internal equity, equity ratio किसको बोला जाता है, डेट टू इक्विटी बोला जाता है, क्योंकि करंट रेशियो हमें पता है एसेट और लाइबिलिटीज़ का होता है, तो इसमें एक्सटर्नल का कोई मतलब नहीं। एसिड टेस्ट भी हमारा एक्सटर्नल का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि हम यहाँ पे क्विक एसेट लेते हैं और करंट लाइबिलिटी लेते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी हमारे पास सही होता है, क्योंकि यहाँ पे डेट है और डेट हमारा आउट आउटसाइडर का होता है, ठीक है, आउटसाइडर से हमने लिया गया है तो उसको एक्सटर्नल फॉर्म बोलेंगे। क्लियर।
तो ऑप्शन नंबर सी सब सही है। ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन है lower the debt equity ratio. अब देखिए यहाँ पे दो केस होते हैं, हम एक हमारा हमने फॉर्मूला पढ़ा था अभी डेट इक्विटी रेशियो का formula, debt equity ratio equal to होता है debt divided by equity into hundred, ठीक है ना, ये हमारे पास होता है। तो हम क्या करते हैं, इसमें एक एग्जांपल लेते हैं कि हमारे पास डेट हमारे पास चार है और इक्विटी हमारे पास दो है, तो हमारे पास निकल के कितना आता है टोटल टू हमारे पास क्या निकल के आता है, डेट इक्विटी रेशियो हमारे पास टू निकल कर आता है। और यही हम एक एग्जांपल और ले लेते हैं कि हम क्या करते हैं, यहाँ पे हम डेट को कम कर देते हैं, टू कर देते हैं, और ये भी हमारा टू, इक्विटी भी हमारी टू है, तो हमारे पास निकल के आता है वन। तो अब इन दोनों में कंपैरिजन आप देखो कि यहाँ पर हमने, ये देखो, यहाँ पर हमने डेट को, डेट ज़्यादा लिया हुआ है, ठीक है, ये ज़्यादा डेट है यहाँ पर, यानी कि उधार हमने ज़्यादा लिया हुआ है, तो हमारे पास ज़्यादा यहाँ पे डेट इक्विटी रेशियो निकल कर आया है। यहाँ पर हमने आउटसाइडर से पैसा कम लिया, यानी कि डेट कम इश्यू किया, तो यहाँ पे हमारा डेट इक्विटी रेशियो हमारे पास कम निकल कर आया है। तो इसका ये मतलब होता है कि लोअर the equity ratio हमारे लिए higher the protection to creditors होता है, क्योंकि यहाँ पर कम कैसे आएगा जब हमारे पास इक्विटी ज़्यादा मात्रा में होगी। अगर हमारी इक्विटी ज़्यादा है, हमारा डेट कम है, तो हमारा रेशियो कम निकल कर आएगा, ठीक है, डेट इक्विटी रेशियो हमारा कम निकल कर आएगा। अगर इक्विटी ज़्यादा है, हमारे पास डेट सॉरी डेट ज़्यादा है, इक्विटी हमारे पास कम है, तो हमारा रेशियो अपग्रेड करेगा, यानी कि बढ़ेगा। तो ये हमारे लिए जो इन्वेस्टर है उसके लिए दुख की बात है, है ना, कि जिस पे वो इन्वेस्ट कर रहा है तो उसके पास प्रॉपर इक्विटी है ही नहीं कि वो आपके डेट का पेमेंट भी कर पाएगा। इसके लिए यहाँ पर low lower the debt equity ratio higher the protection to creditor वाला ऑप्शन आपका सही होता है। I hope कि ये क्लियर है, क्योंकि जहाँ पर आपके पास डेट ज़्यादा रहेगा, है ना, तो वहाँ पे आपके पास रिस्क भी ज़्यादा रहेगा, क्योंकि डेट का आपको पेमेंट करना है और उसके प्रोपोर्शनेट में आपके पास इक्विटी भी तो होनी चाहिए, है ना। इक्विटी ज़्यादा रहेगी तो आपका, यानी कि ऑनर्स फंड हम उसको बोल देते हैं, तो वो अगर ज़्यादा है तो वो हमारे जो क्रेडिटर्स हैं उनके लिए अच्छा है, उनके पॉइंट ऑफ व्यू से उनके लिए अच्छा है। तो ऑप्शन नंबर इसका क्या सही हो जाता है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होता है। ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन है ये हायर इन्वेंट्री रेशियो इंडिकेट। देखिए इन्वेंट्री रेशियो हायर होगा तो क्या इंडिकेट करेगा वो, वो वो इंडिकेट करता है, यानी कि हमारे पास जो इन्वेंट्री है, ऑप्शन नंबर ए में बेटर इन्वेंट्री मैनेजमेंट और क्विकर टर्नओवर, यानी कि यहाँ पे ये बोलता है कि आपका जो इन्वेंट्री टर्नओवर इन्वेंट्री रेशियो है वो क्या इंक्लूड करता है। तो ये दो चीज़ें यहाँ पे दोनों को इंडिकेट करता है कि आपके पास बेटर इन्वेंट्री मैनेजमेंट है और टर्नओवर भी आपका एकदम तुरंत जो आपका टर्नओवर है वो हो जा रहा है, यानी कि सेल्स आपकी जल्दी जल्दी हो जा रही है, आपके पास जो भी टर्नओवर निकल कर आ रहा है वो जल्दी हो जा रहा है, यानी कि क्विकली हो रहा है। तो इन दोनों का मतलब यही होता है, क्योंकि इन्वेंट्री रेशियो ही हमारा इससे इन्वेंट्री से रिलेटेड है। तो एक तो आप बेटर इन्वेंट्री का मैनेजमेंट कर पा रहे हैं, जो आपके पास एसेट है, जो आपके पास सॉरी स्टॉक है, उसका आप प्रॉपर रूप से यूटिलाइजेशन मैनेजमेंट कर पा रहे हैं, और दूसरा जो है आप उसको सेल आउट भी जल्दी कर पा रहे हैं। तो इसमें दोनों केसेस हमारे पास हो सकते हैं, इसलिए ऑप्शन नंबर सी आपका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 28, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट रेशियो। देखिए रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट, यहाँ पे इसको समझना है, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट रेशियो किस, इसका फॉर्मूला क्या होता है? इसका फॉर्मूला होता है option number D, net profit divided by total sales into hundred. क्योंकि देखो रिटर्न क्या हो गया हमारा, नेट प्रॉफिट जो भी हमने मिला हमें, और टोटल एसेट इन्वेस्टमेंट किस इन्वेस्टमेंट पे टोटल एसेट आ गया, और डिवाइड इंटू मल्टीप्लाई हंड्रेड से कर देंगे तो हमारे पास रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट, जिसको हम आर ओ आई बी बोलते हैं, तो उसका फॉर्मूला आता है। ये फॉर्मूला आपको याद करना पड़ेगा, ठीक है। Net profit divided by total asset into hundred, ये इसका फॉर्मूला होता है। अब है twenty nine question, a low return on investment ratio indicate, यानी कि लो जब आपका रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट, सीधी सी बात है, जो आपने पैसा इन्वेस्ट किया, जो आपने पैसा इन्वेस्ट किया उस पर आपको रिटर्न क्या मिला, लो रिटर्न मिला, यानी कि कम रिटर्न मिला। पैसा आपने ज़्यादा इन्वेस्ट किया, आपकी एक्सपेक्टेशन ज़्यादा थी, लेकिन उस पर रिटर्न आपको कम मिला। तो इसके क्या कारण हो सकते हैं, क्या इंडिकेट करता है ये? तो ऑप्शन नंबर एक है हमारे पास इम्प्रॉपर यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज। बिल्कुल आपके पास जो भी रिसोर्सेज थे, देखिए रिसोर्सेज हमेशा हमारे पास लिमिटेड होते हैं, ठीक है, ये आपको पता है। तो उस रिसोर्सेज को कैसे हम यूटिलाइज करते हैं, कैसे हम उसका प्रॉपर रूप से मैनेजमेंट करते हैं, ये सबसे बड़ी बात होती है। ये काम होता है मैनेजमेंट का। तो हमने क्या किया, इम्प्रॉपर यूटिलाइजेशन, हम जो रिसोर्सेज हमारे पास अवेलेबल थे उसका हम प्रॉपर रूप से यूटिलाइजेशन नहीं कर पाए, तब जाके हमें रिटर्न हमें कम मिला है। सीधी सी बात, इसका एग्जाम्पल ले लेते हैं। देखिए हमारे पास बाई चांस हमारे पास कैश पड़ा हुआ था, ठीक है, और उस कैश का हमें पता नहीं, हमने कैपिटल बजटिंग नहीं करी, ठीक है, हमने फॉरकास्टिंग नहीं करी ठीक से, हमें कहाँ पर कितना पैसा खर्च करना चाहिए, कहाँ पे you know कहाँ पे कॉस्ट कटिंग करनी चाहिए, इस तरह से हमने जो यूटिलाइजेशन किया वो नहीं कर पाए। जो हमारे पास रिसोर्सेज थे, जैसे लेबर हो गया, ठीक है, और इसके अलावा हमारे पास और भी आ, सारे रिसोर्सेज होते हैं, तो इनका हम मशीनरी हो गई, तो इनका हम यूटिलाइजेशन ठीक से नहीं कर पाए, तो इससे सीधा सीधा प्रभाव हमारे इन्वेस्ट जो रिटर्न है उस पर पड़ेगा। दूसरा है over investment in asset. Over investment in asset मतलब जो आपके पास कैश था, यानी कि जो पैसा था आपके पास, जो हम कह सकते हैं कि जो जो आपके यहाँ कैपिटल थी, वो कैपिटल को आपने इन्वेस्टमेंट करने के बजाय उस पैसे को जहाँ पे आपको इन्वेस्ट करना है उसको करने के बजाय आपने उसको किस पे लगाया, अपनी एसेट पे। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे एक एग्जांपल लेता हूँ, आपके पास एक मशीन थी, ठीक है, मशीन है और वो गुड कंडीशन में है, उसमें किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है, लेकिन आपने क्या किया, एक और मशीन खरीद ली सेम उसी चीज़ को प्रोड्यूस करने के लिए उसी तरह की मशीन, तो उसका किसी प्रकार का कोई यूज नहीं है। जब आपके पास पहले से एक मशीनरी है तो आप दूसरी मशीनरी को क्यों परचेज करोगे, क्यों उस पर खर्चा कर रहे हो? इसका मतलब ये हुआ कि आपने क्या कर लिया, ओवर इन्वेस्टमेंट कर लिया अपनी एसेट को परचेज करने में, अपनी एसेट्स को एक्वायर करने में। जितना इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए, जितना आपके you know जितना रिक्वायर्ड नहीं था उस रिक्वायरमेंट से अधिक आप अपने एसेट्स पे इन्वेस्टमेंट कर गए, तो उसका सीधा सीधा प्रभाव आपके इन्वेस्टमेंट पॉलिसी पे पड़ेगा। जो इन्वेस्टमेंट की आपकी पॉलिसी आपने बनाई थी उतना इन्वेस्टमेंट आप नहीं कर पाएंगे, और अगर आप एलोकेशन अपने इन्वेस्टमेंट का नहीं कर पाएंगे अलग अलग सोर्सेज को, तो आपके सीधे सीधे आपके रिटर्न पे उसका इफेक्ट देखने को मिलेगा और रिटर्न भी आपको कम मिलेगा, क्योंकि इस केस में क्या हो जाएगा, ओवर इन्वेस्टमेंट जब एसेट में हो जाएगा तो आपके पास ये आइडल हो जाएंगे, यानी कि आइडल एसेट्स आपके पास आइडल हो जाएंगे, यानी कि एसेट्स का यूज नहीं रहेगा कुछ। जब एक मशीनरी से काम हो रहा है तो दूसरी मशीनरी को आप इंस्टॉल करके करेंगे क्या, उसका तो खाली आपके पास रखे रखे उसका खाली डेप्रिसिएशन उसका चार्ज होगा, है कि नहीं। तो इसलिए यहाँ पे इन्वेस्टमेंट में सीधे सीधे जो रिटर्न है उस पर फ़र्क पड़ेगा, और इसके दोनों रीजन हमारे पास हो सकते हैं, both A and B right answer. Next question, following is are the characteristic of a budget. अब बजट होता क्या है? बजट बेसिकली हमारा जो फ्यूचर के लिए फॉरकास्टिंग होती है, फ्यूचर फॉरकास्टिंग होती है in terms of monetary policy, monetary money के टर्म्स में फ्यूचर फॉरकास्ट करना बजट होता है, ठीक है। फॉर एग्जांपल आपने बजट बनाया कि मुझे सेल्स में इतना खर्चा करना है, परचेज डिपार्टमेंट में इतना खर्चा करना है, हमारा जो you know factory का खर्चा है वो इतना आएगा, और हमारी फिक्स कॉस्ट इतनी होगी, हमारी वेरिएबल कॉस्ट इतनी रहेगी, और हम एडवर्टीज़मेंट पे इतना खर्चा करने वाले हैं। तो ये सब जो हमने प्री प्लान्ड है, यानी कि हम फ्यूचर के लिए जो प्री प्लानिंग करते हैं, पहले से प्लानिंग करते हैं, pre determined you know pre determined format में, प्री डिटरमाइंड जो हमारे प्रिंसिपल पॉलिसीज़ बनी हैं उस पर, तो उसको हम बोलते हैं बजट, ठीक है। बजट यहाँ पे हमारे जो देश का बजट भी यहाँ पे पेश किया जाता है, ठीक है। जो केंद्र का बजट है वो भी यहाँ पे टाइम ये पेश किया जाता है। तो वो भी एक देश के लिए कि कहाँ पे आपको कितना इन्वेस्टमेंट करना है, कहाँ कहाँ पे आपको कितना जो पब्लिक रेवेन्यू है उसको खर्च करना है, पब्लिक एक्सपेंडिचर कहाँ पे करना है, कि कैसे आप पब्लिक से रेवेन्यू कलेक्ट करेंगे। तो इस तरह की जो भी चीज़ें होती हैं वो गवर्नमेंट एडवांस में डिसाइड कर लेती है एक फाइनेंशियल ईयर के लिए, तो उसको बोलते हैं बजट। सेम कंडीशन यहाँ भी होती हैं जो आपके, जो आपका ऑर्गेनाइजेशन है उसमें। तो इसका समझते हैं पहला, इट आउटलाइंस प्रोजेक्टेड एक्टिविटी. बिल्कुल जो आपकी प्रोजेक्टेड एक्टिविटी है उसकी आउटलाइंस को बताता है, यानी कि जो एक्टिविटी आप करने वाले हैं, जो आपने प्रोजेक्ट की हुई है, तो उसकी आउटलाइंस यानी कि उसके बारे में, यानी कि उसके प्रोसीजर के बारे में यहाँ पे बताता है बजट। दूसरा है expression are made in quantitative terms. यहाँ पे देखो एक्सप्रेशन मेड किसमें, क्वांटिटेटिव। यहाँ पे ध्यान देने वाली एक चीज़ है, ये है क्वांटिटेटिव। एक होता है क्वालिटेटिव। देखो इसमें क्या है, इसमें बोल रहा है quantitative, quantitative in the terms of quant यानी कि नंबर। बजट हमेशा हमारे रुपये पैसों में बनता है, यानी कि नंबर में बनता है, तो ये क्वांटिटेटिव होता है। क्वालिटेटिव होता है हमारे क्वालिटी से रिलेटेड, यानी कि जैसे हमारा nature, behaviour, attitude, perception, these are qualitative things. ठीक है, तो बजट हमारा कैसा होता है, बजट हमारा क्वांटिटेटिव होता है क्योंकि हम इसमें क्वांटिटी डिफाइन करते हैं कि हमें कौन से कहाँ पे कितना खर्चा करना है और कितना हज़ार करोड़ या इस तरह से जो आपका पैरामीटर बना है उसके अकॉर्डिंग, तो ये क्वांट से रिलेटेड होता है। तो क्वांट से आप याद रख सकते हैं कि क्वांट is a number, तो आप क्या ये बजट सीधे सीधे क्वांटिटेटिव टर्म्स हो जाता है। सही है दूसरा भी। तीसरा है it is a fixed period. बिल्कुल मैंने आपको बताया कि जो आपका बजट बनता है वो एक फिक्स्ड फाइनेंशियल ईयर के लिए बनाया जाता है। जैसे कि आपका जो thirty first so first of April से थर्टी फर्स्ट मार्च तक का आपका फाइनेंशियल पीरियड चलता है, तो उसके लिए बजट बनाया जाता है, तो ये फिक्स्ड पीरियड के लिए बनाया जाता है। तो इसका सारे ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाते हैं बजट के केस में। I hope ये सारे ऑप्शन आपके लिए क्लियर हैं। तो बढ़ते हैं आगे। Sales expenditure budget is prepared by estimation the expert expenses. Sales expenditure budget is prepared by estimating the expenses. देखिए यहाँ पे जो सेल्स का बजट बनाया जाए, सेल्स एक्सपेंडिचर का बजट कैसे बनाया जाएगा। देखो सेल्स में क्या क्या चीज़ें होती हैं, सेल में हमारे एडवर्टीजमेंट भी इंक्लूड रहता है। सेल से पहले हम अगर किसी की कमोडिटी की नई कमोडिटी है उसकी हमें मार्केट में गेनिंग चाहिए तो उसके लिए हमें उसका एडवर्टीजमेंट करना पड़ता है।
मार्केट एनालिसिस बिल्कुल करना पड़ता है, क्योंकि कौन सी मार्केट में हमें कौन सी चीज़ें को बेचना है और कौन सी मार्केट में कौन सी कमोडिटी यहाँ पे ज़्यादा डिमांड में है, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, मार्केट एनालिसिस करते हैं। सेल्समैन सैलरी भी इंक्लूडेड होती है, क्योंकि बिना सेल्समैन हमारे जो मिडिल मैन होते हैं, इनको ही हम सेल्समैन बोलते हैं ना, तो सेल्समैन के बिना ही हम काम कैसे कर पाएंगे जब तक हमारे पास मिडिल मैन नहीं होंगे। तो हमारे प्रोडक्ट को हमारे प्रोडक्ट को फैक्ट्री से लेके कंज्यूमर तक पहुंचाने का काम हमारे सेल्समैन करते हैं, तो उनकी सैलरी भी यहाँ पे डिपेंड होती है। तो इसके लिए जो सेल्स एक्सपेंडिचर बजट है इसमें तीनों चीज़ें इंक्लूड होंगी। इन्वेस्टमेंट पे आपको, एडवर्टीजमेंट पे आपको कितना करना है, कितने का बजट बनाना है, कितना खर्चा करना है। मार्केट एनालिसिस पे आपको जो हम पायलट प्रोजेक्ट बोल रहे हैं या कुछ और जो आप एनालिसिस करोगे उसके लिए आपको कितने बजट की आवश्यकता है। सेल्समैन सैलरी यानी कि आप सैलरी जो बंदों को दोगे मार्केट अपने प्रोडक्ट की मार्केटिंग के लिए, सेल्स सेल्स करने के लिए, तो उसके लिए आपको कितना पैसा चाहिए। तो ये सब चीज़ें जब हम कंबाइन करेंगे तो हमारा सेल्स एक्सपेंडिचर बजट बन जाता है, क्योंकि ये सब चीज़ें हमारे सेल्स से रिलेटेड होती है। क्लियर। थर्टी टू क्वेश्चन है, budgeting is difficult to apply in the following case. Budgeting हमारे कुछ केसेस में डिफ़िकल्ट होता है अप्लाई करना। पहला हमारा है products subjected to rapid change. सही बात है, अगर हमारा प्रोडक्ट ऐसा नेचर का है जिसमें रैपिड चेंज हो रहे हैं, यानी कि जो चेंज होते जा रहा है टाइम पीरियड के छोटे छोटे टाइम पीरियड में, तो वहाँ पे बजटिंग डिफ़िकल्ट हो जाती है। क्योंकि फॉर एग्जांपल हमने एक प्रोजेक्ट प्रोडक्ट लॉन्च किया, ठीक है, हमने बाई चांस हमने एक शूज़ को लॉन्च किया लॉन्च किया तो उसकी कीमत हमने तीन हज़ार रुपये रखी और उसी का उसी शूज़ को बेचने के बेचने के लिए हमने क्या किए, एडवर्टीज़मेंट का भी बजट बनाया। तो होता क्या है, थोड़े टाइम पीरियड के बाद वो शूज़ आपका ऑब्सोलीट हो जाता है, यानी कि ऑब्सोलीट यानी कि अप्रचलित हो जाता है, यानी कि उसका फैशन चले जाता है। तो इस केस में आपका बजट धरा का धरा रह जाएगा, जो आप खर्चा करेंगे वो भी खर्चा आपका वेस्ट चला जाएगा, क्योंकि वो प्रोडक्ट को कोई परचेज करने वाला नहीं है, उस प्रोडक्ट के बदले में मार्केट में सब्स्टिट्यूट अवेलेबल है। तो इसके लिए कहा गया है कि फर्स्ट एग्जाम फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल सही है कि जहाँ पे रैपिड चेंज होते हैं आपके प्रोडक्ट में तो आप you can't determine your budget forecast. दूसरा हमारा बी आता है job order manufacturing. Job order manufacturing में भी आपका डिफ़िकल्ट रहता है। और थर्ड है uncertain market condition. Uncertain market condition in the sense कि जैसे मैंने बताया कि मार्केट की कुछ ऐसी कंडीशंस होती हैं कि आपके प्रोडक्ट को कब आपका प्रोडक्ट ऑब्सोलीट हो गया आपको पता नहीं चलेगा, उसके प्राइस में चेंजेस हो सकते हैं, उसका जो टेस्ट एंड प्रेफरेंस है उसमें चेंजेस हो सकते हैं। तो ये टोटल जो चेंजेज हैं इसको हम बोलते हैं अनसर्टेन मार्केट कंडीशन, यानी कि मार्केट में ऐसी कंडीशंस होना कि आपके प्रोडक्ट को प्रोडक्ट के बदले में कोई सब्स्टिट्यूट आ गया, आपके प्रोडक्ट के कंपटीटर आ गए, आपके प्रोडक्ट के you know आपके प्रोडक्ट के प्राइस एकदम से आपको गिराने पड़ गए। तो ये कुछ कंडीशंस होती हैं मार्केट की जो अनसर्टेन होती हैं, यानी कि पहले से आपको पता नहीं रहती है। तो इस केस में आप बजट कैसे बनाएंगे, ठीक है। जो आपने प्री प्लान बजट बनाया हुआ है वो आपका काम नहीं करेगा। जब आपका प्रोडक्ट ही मार्केट से बाहर हो गया तो आप उस पर खर्चा कैसे करेंगे, कर भी लेंगे तो वो वेस्ट हो जाएगा। तो इसके लिए यहाँ पे ऑल ऑफ द अबव वाला ऑप्शन सही हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे तीनों ऐसी कंडीशंस हैं जिसमें आपका जो बजटिंग है वो आपका एक डिफ़िकल्ट टास्क हो जाता है। थर्टी थ्री है, a master budget consist of. यहाँ पे बजट अलग अलग तरह के होते हैं। एक हमारा शॉर्ट पीरियड टाइम का बजट होता है, एक मीडियम मीडियम पीरियड का होता है, एक लॉन्ग पीरियड का होता है, ठीक है। और साथ ही यहाँ पे जो बजट होते हैं वो अलग अलग फंक्शनल बजट होते हैं, जैसे कि सेल्स बजट फंक्शन के अकॉर्डिंग अकॉर्डिंग जो डिस्क्राइब किए जाते हैं, सेल्स बजट होते हैं, प्रोडक्शन बजट होता है, मटेरियल बजट होता है, और इन सबको जब हम एक साथ कंबाइन कर देते हैं तो ये आपका बनता है मास्टर बजट। यानी कि सारे जब को सबको एक साथ कंबाइन करके हम बजट को पेश करते हैं तो उसको मास्टर बजट बोलते हैं, ठीक है। इनको बोलते हैं जो आपका ये दिए गए हैं सेल्स, इनको बोलते हैं functional budget. Functional budget functional budget इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये फंक्शंस के अकॉर्डिंग वेरीज करते हैं। जैसे सेल्स का अलग बजट बनेगा सेल्स की एक्टिविटी के अकॉर्डिंग, प्रोडक्शन का अलग बजट बनेगा, मटेरियल बजट अलग बनेगा जिसमें हमें रॉ मटेरियल परचेज करना है, ये सब चीज़ें ना, तो इसके लिए ये बनाया जाता है। तो अगर हम सारे इनको कंबाइन कर दें, इसलिए ये हमारा मास्टर बजट हो जाता है। मास्टर होता ही क्या है, मास्टर सबसे हाई लेवल पे चलता है। तो मास्टर बजट बनाया इसलिए जाता है कि एक ओवरऑल बजटिंग डिसीजन के लिए, यानी कि पूरे ऑर्गेनाइजेशन के जो बजटिंग बजटिंग डिसीजंस है उसको कंपैरिजन, उसका कंपाइल करने के लिए ही यहाँ पे मास्टर बजट बनाया जाता है, क्योंकि इनको सबको कंबाइन किया जाता है एक साथ। तो इसका आंसर नंबर डी सही हो जाता है, ऑल ऑफ द अबव. और इसके साथ ही हमारा ये सेकंड पार्ट भी समाप्त होता है जो एमसीक्यू का है। और आई होप कि ये आपको पूरे समझ में आ गए होंगे क्वेश्चन। मैं यहाँ पे कोशिश कर रहा हूँ कि एक क्वेश्चन के साथ आपके चार क्वेश्चन तैयार हों, जिसमें आपको अगर ये क्वेश्चन अगर घुमा फिरा के अगली बार पूछ भी ले तो आपको यहाँ पे कोई प्रॉब्लम ना हो। और इस क्वेश्चन में आपको किसी तरह की कोई दिक्कत होती है तो आप बता सकते हैं, पूछ सकते हैं। नेक्स्ट पार्ट हम फिर इसको कंटिन्यू अभी कर रहे हैं हम लोग। मैं इसकी अलग प्लेलिस्ट भी बनाई हुई है, आप चैनल पे जाके Accounting_MCQ करके आप प्लेलिस्ट सर्च कर लेना, उसमें आपको सारे ये मिल जाएंगे। So guys thank you so much video देखने के लिए, और अगर नए हो तो यार सब्सक्राइब तो बनता ही है। ओके, तो फिर मिलते हैं नए पार्ट के साथ, एक और कुछ नए क्वेश्चंस के साथ। Thank you so much, keep watching, bye bye, take care.